लास्ट तीन चार एक्सपायरी देखोगे तो एक्सपायरी में बहुत बड़े मूव्स नहीं थे, लेकिन आज की एक्सपायरी में, जिसे हम जैकपॉट एक्सपायरी कहते हैं ना, वैसी एक्सपायरी थी। मॉर्निंग में बहुत अच्छे सेटअप से हमें ट्रेड मिला, नाइनटीन सेवन हंड्रेड के अब मार्केट बुलिश होगी। क्लियर कट डिस्कस किया था। निफ्टी में at the money options five six eight ten times भी हुए हैं, और out of the money options की बात करोगे तो फिफ्टी सिक्सटी टाइम्स भी ऑप्शंस को होते हुए हमने देखा, यानी दो रुपये का ऑप्शन हंड्रेड प्लस भी गया है। तो बहुत ही बड़े मूव्स आए मॉर्निंग से, clear cut market up trend में थी, एक कंटिन्यूस रैली देखने को मिली। तो मॉर्निंग में कॉल साइड के ऑप्शंस बहुत ही फास्ट मूव कर रहे थे, और जैसे जैसे मार्केट थ्री पी एम के आसपास आई, सडनली मार्केट में अराउंड टू फिफ्टी एक बहुत ही मेजर डाउनफॉल आया, बहुत ही मेजर क्रैश आया, और आज बहुत बड़े मूव्स देखने को मिले। निफ्टी ने इंट्राडे पहले मोर देन 200 पॉइंट्स की रैली दी और फिर सडनली हाफ एन आवर में एक 100 पॉइंट्स का फॉल भी देखने को मिला। और जब एक्सपायरी में ऐसे मूव्स आते हैं तो रिटर्न्स परसेंटेज में नहीं मिलते, मल्टीपल्स में मिलते हैं। और आज वैसा ही दिन था। डिटेल में इंट्राडे मार्केट भी डिस्कस करेंगे, लेकिन ये भी कहूँगा कि हर बार ऐसी एक्सपायरी नहीं होती है, कभी भी ऐसे रिस्क आपको नहीं लेने चाहिए और ना आप एंटीसिपेट कर सकते हो कि इतनी बड़ी रैली आ जाएगी या इतना बड़ा सडनली फॉल आ जाएगा। डिटेल में डिस्कस करेंगे हमारा क्या सेटअप था, हमारे सेटअप से कैसे मार्केट ने मैजिकली वर्क किया। मॉर्निंग में बहुत क्लियर कट जो रैली आई वो हमारे सेटअप के थ्रू आई, बोथ निफ्टी बैंक निफ्टी में। तो एग्जैक्टली क्या वो सेटअप था एंड जो हमारा पोजिशनल टारगेट था वो भी अचीव हुआ। तो अब आगे के लिए क्या सेटअप है डिटेल में सारी चीज़ों की बात करेंगे, बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाली है। लेकिन सबसे पहले अगर आप डेली एक रियलिस्टिक प्रैक्टिकल एनालिसिस मिस नहीं करना चाहते ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। यहाँ हम आपको सिंपलेस्ट वे में मार्केट का स्ट्रक्चर डिफाइन करने की कोशिश करते हैं, नेक्स्ट डे का एक सेटअप डिस्कस करते हैं जिसके अकॉर्डिंग मार्केट वर्क करती है और जिसे आप यूज़ करके ट्रेड्स बना सकते हैं। तो अगर आप डेली ऐसा सेटअप मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। आज भी मैजिकली मार्केट ने हमारे सेटअप पे वर्क किया। चलिए उसी सेटअप की बात करते हैं, क्या हमने डिस्कस किया था और एग्जैक्टली क्या हुआ मार्केट में। अब ये है हमारा निफ्टी का चार्ट। देखो क्या होता है, कल हमने ना बहुत सिंपल डिस्कशन की थी कि एक बहुत छोटी रेंज का हमें वेट करना है ब्रेक होने का, जिस साइड ये रेंज ब्रेक होगी उस साइड मार्केट का डायरेक्शनल मूव आएगा। क्या रेंज थी? 19650 लोअर साइड सपोर्ट और 19700 अपसाइड रेजिस्टेंस लेवल। चार्ट्स पे भी यही डिस्कस की थी और ऑप्शन चेन डाटा से भी आपको कंफर्म किया था कि भाई जो ऑप्शन चेन का वही डाटा है वो भी सेम चीज़ बता रहा है कि अगर मार्केट को बड़ी रैली देनी है तो 19700 की रेजिस्टेंस का हमें ब्रेकआउट चाहिए, और मार्केट में अगर कोई बड़ा फॉल आना है तो मार्केट 19650 को लोअर साइड ब्रेक करेगी। सिंपल डिस्कशन थी। और होता क्या एग्जैक्टली देखो, मॉर्निंग में ओपनिंग ऑलमोस्ट फ्लैट हुई, लेकिन फर्स्ट कैंडल बहुत सडन रेड बनती है। अब जो लोग हमें फॉलो नहीं करते वो देखेंगे यार मार्केट तो सडनली फ्लैट ओपन होके सडन फॉल कर रही है, मार्केट यहाँ से कंटिन्यूस फॉल कर सकती है। लेकिन जो लोग हमें फॉलो करते हैं ना, हमने बहुत सिंपल आपको लॉजिक रीजन समझा रखा है कि ऐसे ट्रैप से कैसे बचते हैं।
मार्केट में फर्स्ट कैंडल रेड ज़रूर बनी है, ऐसा लग रहा है लेवल ब्रेक हो रहा है, लेकिन फर्स्ट कैंडल पे कभी आपको ट्रेड करना ही नहीं है। कंफर्मेशन का वेट करो। अगर सच में ये मूव फर्दर कंटिन्यू रहना तो एक और कैंडल तो बनेगी ही ना जो इस मूव को कंटिन्यू करे, वो कंफर्मेशन कैंडल यहाँ बनी ही नहीं, तो डाउन साइड मार्केट ने लेवल को ब्रेक नहीं किया है। और ये सेटअप आपको पेशेंस भी देता है कि भाई वेट करो ट्रेड का, जल्दी नहीं है कुछ, एक और कैंडल बनेगी तो ब्रेकडाउन मिलेगा, फिर एंट्री करना, पर नहीं मिली है कंफर्मेशन, दोबारा मार्केट अबव आ जाती है। अबव में अभी तक कोई ट्रेड नहीं है। ट्रेड कहाँ से है? रैली आएगी 19700 के अबव। अब यहाँ देखो 19700 पे मार्केट एक बार रेजिस्टेंस भी फेस करती है, फाइनली ब्रेकआउट, लेकिन ब्रेकआउट पे एंट्री नहीं है। एंट्री कहाँ से है? कंफर्मेशन कैंडल बनने के बाद। फाइनली कंफर्मेशन कैंडल बन जाती है। अब मार्केट ने आपको डायरेक्शन बता दी, ठीक है। सेटअप में भी डिस्कस किया है कि 19700 क्लियर कट कंफर्मेशन के साथ ब्रेक होगा तो मार्केट में रैली आएगी। आप भाई एंट्री बनाओ और पेशेंटली वेट करो, अपने सेटअप को यूज़ करो। और एक और चीज़ मैंने आपको कही थी आज के लिए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ज़रूर यूज़ करें। अगर आपको जो मार्केट में रियल जैकपॉट प्रॉफिट बनते हैं ना वो बनाने हैं ना, तो वो आप सिर्फ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से बना सकते हो। और आज वही दिन था, क्योंकि जो ऑप्शंस के मूव आए हैं ना यहाँ पे, ये जो तीन कैंडल दिख रही है ना, इतना सडन अप मूव आया है ना, आप टारगेट रख के कुछ प्रॉफिट नहीं कैच कर पाते। लेकिन अगर आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करते तो easily four to five time options तो हुए हैं यहाँ पे। तो होप आपने सारी एडवाइस को फॉलो किया होगा। वैसे किया है, ये कैसे पता लग रहा है? क्योंकि जो हमने पोल किया था हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे, जो हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पे ऑलमोस्ट 65 टू 70% लोगों ने आज प्रॉफिट किया है सेटअप को यूज़ करके। बहुत ही बड़ा नंबर है ये। जब मैक्सिमम लोग मार्केट में लॉस करते हैं, और ऐसी मार्केट में जब इतनी मार्केट वॉलेटाइल होती है, ये देख के बहुत अच्छा लगा कि इतना हाई परसेंटेज है ग्रुप में प्रॉफिट बनाने वालों का। और ये प्रॉफिट आपने खुद बनाया है सेटअप को यूज़ करके। हम कोई ट्रेड्स नहीं देते हैं आपको, हम आपको एक सेटअप देते हैं नेक्स्ट डे के लिए कि मार्केट कैसे वर्क कर सकती है, फिर आपको खुद उस सेटअप पे काम करना है। और अगर आप सेटअप पे ध्यान से काम करते, बहुत ही अच्छा दिन था आज। एंट्री मिली है, क्लियर कट ब्रेकआउट की कंफर्मेशन, पेशेंस टेस्ट की है मार्केट ने थोड़ी बहुत आपकी, और उसके बाद जो रैली आई है मार्केट में, सिर्फ वन साइड जैकपॉट रैली, कहीं भी कोई बड़ा डिप नहीं आया है, सिर्फ वन साइडेड जैकपॉट रैली आई है। और 19850 तक clear cut up trend intraday में 150 पॉइंट्स कैच करना एक्सपायरी वाले दिन, कैपिटल सिर्फ डबल नहीं होता है, 5-6 टाइम्स हो जाता है ऐसे मूव्स में। और एक और डिस्क्लेमर दे देता हूँ यार, हर एक्सपायरी ऐसी नहीं होती है। आज बहुत सारे ऑप्शन आपको आउट ऑफ द मनी में दिखे होंगे, वन के हंड्रेड हो गए, टू के हंड्रेड हो गए, थ्री के हंड्रेड हो गए, लेकिन हर एक्सपायरी में ऐसा नहीं होता है। मोस्टली ये जो थ्री, फाइव, टेन, फिफ्टीन वाले भी ऑप्शंस होते हैं ये ज़ीरो होते हैं। तो अपना कैपिटल ऐसे रिस्क पे मत डाल देना इस एक्सपायरी को देख के, क्योंकि ऐसी एक्सपायरी आपके माइंडसेट में फिक्स हो जाती है कि यार अगर आज मैं इतना कैपिटल लगा देता, एक लाख लगा देता, आज एक करोड़ हो जाता। ऐसी एक्सपायरी में लोग ऐसी अजम्पशंस बनाने लगते हैं, तो वो गलती नहीं करनी है। ऐसे मूव्स हर एक्सपायरी में नहीं आते हैं, और किस एक्सपायरी में आएंगे वो भी नहीं पता होता है, क्योंकि ऐसा कुछ था नहीं आज कि भाई सडन इतना बड़ा अप मूव आएगा। इसीलिए हम नहीं कह रहे कि आप डायरेक्टली यहाँ का टारगेट रखो, हम एक टूल यूज़ करते हैं जो हमें हेल्प कर सकता है कि हम मैक्सिमम प्रॉफिट कैच करें, और वो टूल है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। और मैनुअली चेंज नहीं करना इसे, ऑटोमेशन में वर्क करने दो। इसीलिए कहता हूँ धन ब्रोकर यूज़ करो, वहाँ ये ऑटोमेशन में वर्क करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, प्रॉफिट तो बहुत बड़े कैच कराएगा, लॉसेस को भी कम करता है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों की हैबिट ही नहीं होती स्टॉप लॉस रखने की। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में सबसे पहला पार्ट तो स्टॉप लॉस ही है कि आपको आदत डलाता है कि आपके सिस्टम में एसएल होना चाहिए, लॉसेस कम कराएगा और प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज करेगा, यही तो चाहिए आपको, और वो ये टूल करके देता है। और जिन लोगों ने आज यूज़ किया, जैकपॉट रिटर्न्स थे। आज की मार्केट सच में जैकपॉट एक्सपायरी वाली थी, और डे एंड में एक बहुत सडन डाउनफॉल आया। यहाँ पे कोई न्यूज़ नहीं थी और ना ही कोई ऐसा स्ट्रक्चर था कि सडनली डाउनफॉल आ जाएगा, पर एक्सपायरी में ऐसा होता है कि जिस साइड मार्केट का सडनली मूव आने लगता है ना, अब इतने जल्दी एसएल हिट होते हैं, उस साइड बहुत बड़ा मूव आ जाता है। ये जो सडन हंड्रेड पॉइंट्स का मूव आया है ना, वो एक्सपायरी की वजह से आया है। एक्सपायरी में सडनली जिस साइड भी थोड़ा बहुत मूव आ जाएगा ना ट्वेंटी थर्टी पॉइंट्स का, सडनली प्रीमियम इतनी जल्दी स्पाइक होते हैं, जो ऑप्शन सेलर्स होते हैं वो बहुत जल्दी अपनी पोजीशंस बुक करते हैं, ऑप्शन बायर बहुत जल्दी एंट्री करते हैं, इसलिए बहुत सडन मूव आता है। और उसी मूव का नतीजा था ये डे एंड में डाउनफॉल। आप स्टॉक्स के प्राइसेस देखोगे आपको ज़्यादा गिरते हुए नहीं दिखेंगे डे एंड में, लेकिन निफ्टी में बहुत बड़ा फॉल आया है, और वो इसीलिए आया है क्योंकि आज एक्सपायरी थी निफ्टी की। ये निफ्टी की मार्केट थी। बैंक निफ्टी में देखो क्या हुआ, जैकपॉट दिन था, बैंक निफ्टी की एक्सपायरी नहीं थी तो ऑप्शंस में इतने बड़े मूव्स नहीं आए, लेकिन फिर भी सेटअप में क्या कहा था देखो, यहाँ हमारे लिए एक ही लेवल था, ऑलमोस्ट जोन है फोर्टी फोर वन सिक्सटी से टू हंड्रेड। क्लियर कट डिस्कस किया था कि भाई अगर forty four one sixty lower side break हो गया ना कंफर्मेशन के साथ, तो मार्केट दोबारा नेगेटिव हो जाएगी। फोर्टी फोर वन सिक्सटी ब्रेक हुआ है इस कैंडल से, लेकिन क्या कोई कंफर्मेशन कैंडल है? नहीं है, तो डाउन साइड का ट्रेड बनता ही नहीं है। और उसके बाद सेकंड डिस्कशन क्या थी? सेकंड डिस्कशन थी कि भाई अगर फोर्टी फोर टू हंड्रेड के अबव मार्केट जाती है, इसका ब्रेकआउट देती है, तो मार्केट बुलिश है। फिर आपको लॉन्ग्स के लिए ट्रेड बनाना है, रैली को कैच करना है, breakout, confirmation candle, retracement move और उसके बाद फर्दर रैली।
और ब्रेकआउट्स पे कैसे ट्रेड करते हैं, अब तो मैंने बहुत सिंपली आपको समझाया हुआ है ना, जहां ब्रेकआउट मिले वहां थर्टी परसेंट कैपिटल से एंट्री करो और रिट्रेसमेंट के आसपास सेवेंटी परसेंट कैपिटल से, ताकि आपको बहुत अच्छी एवरेज मिले, बहुत अच्छी एंट्री मिले। और उसके बाद जैकपॉट रैली, हाँ रैली में हमारा टारगेट forty four thousand four fifty था, मार्केट का आज का डे I almost forty four thousand four twenty two लगा है, तो एग्जैक्टली टारगेट तक नहीं आए, लेकिन मोर देन 200 पॉइंट्स का अपमूव तो कैच किया है ना। और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको कुछ ना कुछ प्रॉफिट तो ज़रूर कैच कराता, क्योंकि वो धीरे धीरे आपका स्टॉप लॉस अपसाइड शिफ्ट करता रहता है। आपने एंट्री यहाँ की होगी, लेकिन वो जब आप मार्केट आपके साथ मूव कर रही है वो स्टॉप लॉस आपका यहाँ ले आएगा, तो आपकी यहाँ वाली एंट्री पे आपका स्टॉप लॉस यहाँ हिट होगा। इसीलिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करना इतना इंपॉर्टेंट है, लॉसेस को कम करता है और प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करता है यार। इसीलिए कहता हूँ धन ब्रोकर नहीं यूज़ कर रहे हो, करने लग जाओ, गजब का ब्रोकर है, बहुत सारे एडवांस टूल देता है। और जो लोग ऑप्शन सेलिंग भी करते हैं ना, स्ट्रैटेजीज बनाते हैं, वहाँ पहले से आपको स्ट्रैटेजीज बना के भी देता है वो। स्ट्रैटेजी बिल्डर भी टूल है वहाँ पे, बहुत सारे एडवांस टूल है, वो भी फ्री में, तो यूज़ करो। इसीलिए बार बार सजेस्ट करता हूँ, नहीं किया अभी तक अकाउंट ओपन धर्म ब्रोकर में, फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसे यूज़ करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। गजब का ब्रोकर है। एंड फीमेल्स के लिए स्पेशली ब्रोकरेज पे आपको 50% डिस्काउंट भी देता है, तो गजब का ब्रोकर है, ज़रूर यूज़ करें। ओवरऑल अच्छा दिन था, यहाँ फिर डिप के बाद फिर रैली आई, लेकिन वही जो हमने डिस्कस किया एग्जैक्टली हम टारगेट तक नहीं आए आज, उससे थोड़ा बहुत गैप ज़रूर था, बहुत बड़ा नहीं, 20-30 पॉइंट्स का गैप था। और डे एंड में वही सडन बैंक निफ्टी में भी वही डाउनफॉल देखने को मिला जो हमें निफ्टी में देखने को मिला। तो ये आज की ओवरऑल इंट्राडे मार्केट थी। मेन फोकस आज हर जगह आपको देखने को भी मिलेगा, ऑप्शंस इतने टाइम्स हुए, ये हो गया वो हो गया, लेकिन इसे भूल जाना, माइंड में मत रखना, वरना बहुत ज़्यादा रिस्क लेके आप अपना पूरा कैपिटल गवा सकते हो नेक्स्ट एक्सपायरी। तो इस चीज़ को माइंड से निकाल देना कि ऑप्शंस वन के हंड्रेड होते हैं, इसके पीछे मत जाना, ठीक है। अब आज की मार्केट हो चुकी है, डायरेक्टली कल के लिए सेटअप डिस्कस करते हैं। बैंक निफ्टी कहाँ क्लोज हुआ है, इसी जोन के आसपास फोर्टी फोर वन सिक्सटी से टू हंड्रेड का जोन। सेम सेटअप यूज होगा ना जब जोन के आसपास क्लोजिंग आई है। फोर्टी फोर वन सिक्सटी के बिलो मार्केट नेगेटिव, मार्केट में फॉल एक्सपेक्टेड है, मार्केट में डाउनफॉल में टारगेट्स होंगे forty four thousand and forty three eight fifty. Same setup forty four one sixty के बिलो मार्केट नेगेटिव, लेकिन अगर अपसाइड से नीचे आ रही है तो ब्रेकडाउन की कंफर्मेशन चाहिए हमें, तब लेवल क्लियर कट ब्रेक होगा। और अपसाइड की बात करें तो भाई फोर्टी फोर टू हंड्रेड के अब मार्केट बुलिश है, जैसे आज बुलिश थी मार्केट, एक क्लियर कट रैली, टारगेट अभी भी वही है, थोड़ा बहुत गैप जरूर था, आज एग्जैक्टली टेस्ट नहीं किया, लेकिन अभी भी टारगेट वही है फोर्टी फोर थाउजेंड फोर फिफ्टी से फाइव हंड्रेड का जोन। सिंपल क्लियर सेटअप, ठीक है। बैंक निफ्टी का सेटअप क्लियर है, वही सेम सेटअप है यार जो कल के लिए था।
आज भी वही सेटअप फॉलो करेंगे, ध्यान रखना ये। अब निफ्टी की बात कर लेते भाई, वहाँ क्या करना है। इतने बड़े मूव्स तो आ गए, मार्केट ने गजब की रैली भी दे दी, अब आगे क्या? पहले लेवल्स को थोड़ा चेंज कर दूं। 19650 लेवल सिर्फ आज के लिए था, ओवरऑल हमारा लेवल है 19670। तो सिंपली अब सेटअप समझो, क्लोजिंग 19750 के अबव है तो पहला लेवल यही है, लोअर साइड सपोर्ट ये जोन है, ठीक है। अपसाइड 19800, 19850, 19900 एंड 19,940। लोअर साइड इसके बाद 19600 लेवल। अब ध्यान से सेटअप समझो, कल के लिए इमीडिएट सपोर्ट है 19750। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा मार्केट में फॉल एक्सपेक्टेड है, मार्केट नेगेटिव देखने को मिल सकती है, डाउन ट्रेंड एक्सपेक्टेड है, और ये जोन पहला टारगेट होगा, और जोन ब्रेक हुआ तो बड़ा फॉल आएगा मार्केट में और उसमें टारगेट होगा 19600। तो यानी 19750 के बिलो मार्केट नेगेटिव होगी, ठीक है। अपसाइड की बात करें 19800, देखो बहुत टाइम आज मार्केट ने इस लेवल पे स्पेंड किया है, तो इंपॉर्टेंट लेवल है। अभी मार्केट इसके बिलो है तो रेजिस्टेंस है, अगर रेजिस्टेंस ब्रेक होगी तो क्या होगा, मार्केट में रैली आएगी। रैली में टारगेट 19850, 19900 और 19,940। तो 19800 के अबव मार्केट बुलिश, 19750 के बिलो मार्केट बेरिश। और एक और तीसरा ट्रेड है यहाँ पे रिवर्सल का, वो बनेगा 19670 से। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है लोअर साइड सपोर्ट के लिए अब, ठीक है। अगर कल एक डाउनफॉल आता है और डाउनफॉल में हम इस लेवल तक आते हैं और इस लेवल को मार्केट होल्ड करती है, तो यहाँ से भी दोबारा रिवर्सल में रैली एक्सपेक्टेड है और बाउंस बैक एक्सपेक्टेड है। बाउंस बैक में अपसाइड लेवल्स हमारे टारगेट होंगे।